कर्ण और अर्जुन दोनों ही महाभारत के श्रेष्ठ धनुर्धर माने जाते थे। ये दोनों केवल धनुर्विद्या तथा युद्ध कौशल में ही निपुण नहीं थे, बल्कि कई प्रलयंकारी दिव्यास्त्रों का भी ज्ञान इन दोनों को था। अगर दिव्यास्त्रों को इन दोनों से अलग कर दिया जाए और तब इनकी तुलना महाभारत के समस्त पर्वों से की जाए तो इन दोनों में कौन आगे था? आज इस वीडियो में हम यही जानेंगे कि इन दोनों में बिना किसी दैवीय अस्त्रों के कौन बड़ा योद्धा था। इस रोचक वीडियो को अंत तक अवश्य देखें और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। सर्वप्रथम बात करते हैं गुरु द्रोण के गुरुकुल की, जहां अर्जुन और कर्ण दोनों ही गुरु द्रोण से शिक्षा ले रहे थे। महाभारत के आदि पर्व अध्याय 131 के अनुसार गुरुकुल में कर्ण सदा अर्जुन से लाग डांट रखते थे और अत्यंत अमर्ष में भरकर दुर्योधन का सहारा ले पांडवों का अपमान किया करते थे। और वहीं अर्जुन सदा अभ्यास में रहने से धनुर्वेद की जिज्ञासा, शिक्षा और बाहुबल की दृष्टि से उन सभी शिष्यों में श्रेष्ठ एवं आचार्य द्रोण की समानता करने योग्य हो गए। अर्जुन अस्त्रों के प्रयोग में भी सबसे बढ़ चढ़कर निकले। वह वहां रात में भी धनुर्विद्या का अभ्यास किया करते थे। गुरुकुल में जब वहां उपस्थित सभी कुमारों के विशिष्ट गुण बताए जा रहे थे, उस समय अर्जुन के बारे में कहा गया कि अर्जुन सब प्रकार की युद्ध कला में सबसे बढ़कर थे। अस्त्रों के अभ्यास में भी अर्जुन का स्थान सबसे ऊंचा था। यद्यपि सबको समान रूप से अस्त्र विद्या का उपदेश प्राप्त होता था, तो भी अर्जुन अपनी विशिष्ट प्रतिभा के कारण अकेले ही समस्त कुमारों में अतिरथी हुए। गुरु द्रोण द्वारा ली गई समस्त कठिन परीक्षाओं में केवल अर्जुन ही उत्तीर्ण होते थे। जब स्नान करते हुए तालाब में एक घड़ियाल ने गुरु द्रोण को जकड़ लिया था, तो उस समय दूसरे राजकुमार हक्के बक्के से होकर अपने अपने स्थान पर खड़े रह गए थे। वहां अर्जुन ने पांच तीखे बाणों द्वारा पानी में डूबे हुए उस घड़ियाल पर प्रहार किया, जिससे गुरु द्रोण छूट गए। इसी से प्रसन्न होकर गुरु द्रोण ने अर्जुन को ब्रह्मशीर अस्त्र का ज्ञान दिया था। अर्जुन को धनुर्वेद में अधिक शक्तिशाली देख द्वेषवश कर्ण ने भी द्रोणाचार्य से ब्रह्मास्त्र का ज्ञान मांगा, परंतु गुरु द्रोण ने ऐसा करने से मना कर दिया। इन बातों से हमें ये ज्ञात होता है कि गुरु द्रोण के गुरुकुल तक तो अर्जुन ही आगे थे। इसके बाद कर्ण परशुराम जी से शिक्षा ग्रहण करने के लिए महेंद्र पर्वत पर गए। वहां उन्होंने परशुराम जी से विधि पूर्वक धनुर्वेद सीखा और ब्रह्मास्त्र का ज्ञान भी प्राप्त किया। रंगभूमि में दोनों की पहली भिड़ंत हुई थी। रंगभूमि में जब कुरुकुल के समस्त राजकुमारों ने अपना अस्त्र कौशल दिखाया था, तब वहां भी अर्जुन ही सबसे आगे थे। परंतु जब वहां कर्ण का आगमन हुआ तो वहां कर्ण ने जो जो अस्त्र कौशल अर्जुन ने प्रकट किए थे वह सब करके दिखाया। इसीलिए रंगभूमि में कर्ण और अर्जुन दोनों का ही प्रदर्शन एक समान था। द्रौपदी स्वयंवर की बात करें तो महाभारत के लगभग सभी विश्वसनीय अनुवादित संस्करणों के अनुसार कर्ण द्रौपदी स्वयंवर में विफल हो गए थे और वहीं अर्जुन ने धनुष उठाकर लक्ष्य को भेद दिया था। स्वयंवर के उपरांत जब कर्ण और अर्जुन आमने सामने आए थे तो ये इन दोनों का पहला युद्ध था। वहां सर्वप्रथम अर्जुन ने साधारण बाणों से ही कर्ण के कई अंगों को बींद डाला था, जिससे उन्हें मूर्छा आने लगी। कर्ण ने भी अर्जुन के कई बाणों को काट डाला था। दोनों में कौन बड़ा था, कौन छोटा, ये बताना असंभव था। अंत में कर्ण बोले, आपके बाहुबल से मैं बहुत संतुष्ट हूँ। आप में थकावट का चिन्ह नहीं दिखाई देता। आप मूर्तिमान धनुर्वेद हैं, या परशुराम अथवा इंद्र, या आप स्वयं साक्षात विष्णु हैं, ये मैं समझता हूँ। तदंतर ब्रह्म तेज को अजेय मानते हुए कर्ण युद्ध लड़ने से हट गए थे। यहाँ लगभग एक सा पराक्रम था इन दोनों का। अब बात करते हैं विराट युद्ध की। यहाँ अर्जुन ने अकेले ही समस्त कौरव योद्धाओं से युद्ध लड़ा था। विराट युद्ध के प्रथम दौर में किसी भी दैवीय अस्त्रों का उपयोग नहीं किया गया था, परंतु फिर भी अर्जुन ने अपने साधारण बाणों से कर्ण के सभी मर्म स्थानों को बींद डाला था और उस युद्ध में अर्जुन के हाथों वे एक से अधिक बार पराजित हुए थे। घोष यात्रा में सर्वप्रथम कर्ण ने अपने साधारण बाणों से ही हजारों गंधर्वों को मार गिराया था, परंतु बहुत अधिक संख्या में गंधर्वों ने उन्हें घेर लिया था। तब उन्हें पीछे हटना पड़ गया था, जिस कारण गंधर्वों ने दुर्योधन को बंदी बना लिया था। और फिर युधिष्ठिर के कहने पर अर्जुन गंधर्वों से युद्ध करने आए। यहाँ अर्जुन ने दिव्यास्त्रों के साथ साथ अपने साधारण बाणों से भी गंधर्वों को बहुत क्षति पहुंचाई थी। अर्जुन ने अपने बाणों के जाल से गंधर्वों को आकाश में ही फांस लिया था और आसमान में ही गंधर्वों को अपने बाणों से मारने लगे। इसके बाद गंधर्व राज चित्रसेन को भी पराजित कर अर्जुन ने दुर्योधन को छुड़ा लिया था। कुरुक्षेत्र युद्ध में भी ये दोनों जितनी बार भी सामने आए, बिना दिव्यास्त्रों के युद्ध में अर्जुन ही सदैव कर्ण पर भारी रहे। हाँ, सत्रहवें दिन के अंतिम युद्ध में कर्ण का प्रदर्शन हर प्रकार से उच्च कोटि का था, चाहे साधारण बाणों से किए गए प्रहार हो या फिर दिव्यास्त्रों का उपयोग हो। एक समय तो कर्ण के बाणों ने अर्जुन को स्तंभित कर दिया था, परंतु अगर हम संपूर्ण महाभारत के कुछ बिंदुओं को ध्यान में लाएं तो अर्जुन ने जो धनुर्वेद का महान कौशल प्रकट किया था, वैसा प्रदर्शन और कोई भी धनुर्धर नहीं दिखा पाया था। और इस बात का प्रमाण निम्नलिखित घटनाओं से हमें मिलता है। गुरु द्रोण के आश्रम से धनुर्विद्या सीखकर वह परशुराम जी से ब्रह्मास्त्र तथा भार्गवास्त्र पाने के पश्चात वह अंगराज का नरेश बनकर कर्ण ने अपनी विद्या को पूर्ण मान लिया था। इसके विपरीत अर्जुन ने सीखना कभी छोड़ा ही नहीं, क्योंकि उनमें सीखने की लगन थी। वे प्रतिस्पर्धा केवल स्वयं से रखते थे। उन्होंने गुरु द्रोण का आश्रम छोड़ने के पश्चात भी गदा चलाने की शिक्षा अग्निवेश जी से ग्रहण की थी। भगवान शिव को गुरु बनाने के लिए अर्जुन ने इतनी कठिन तपस्या की कि महान ऋषियों को शिव जी से प्रार्थना करनी पड़ी थी कि आप उसे रोकें। भगवान शिव अर्जुन की तपस्या से प्रसन्न थे, परंतु फिर भी अर्जुन से किरात बन के युद्ध किया। हालाँकि अर्जुन भगवान से पराजित हुए थे, परंतु शिवजी उनके शौर्य से इतने संतुष्ट हुए थे कि उन्होंने वर स्वरूप पाशुपतास्त्र प्रदान कर दिया था। इसके अतिरिक्त उन्होंने अन्य समस्त देवगणों से भी उनके अस्त्र प्राप्त किए। प्रतिस्मृति विद्या युधिष्ठिर से प्राप्त की तथा चक्षुषी विद्या गंधर्व अंगार पर्ण से प्राप्त की थी। धनुर्विद्या में उनकी जैसी विशारद अन्य किसी के पास नहीं थी। यदि दिव्यास्त्र छोड़ भी दें तो भी उनके जैसा धनुर्धर कोई नहीं था। वे सव्यसाची थे। दोनों हाथों से धनुष पकड़कर बाण चला सकते थे। वे एक बार में 500 बाण छोड़ सकते थे। सात्यकी के प्राणों की रक्षा के लिए बहुत दूर से ही अर्जुन ने भूरी श्रवा की भुजा काट दी थी। खांडव वन युद्ध के समय उन्होंने उस वन को बाणों से ढक दिया था, ताकि वर्षा की एक भी बूंद आग तक नहीं पहुँच पाए। कुरुक्षेत्र युद्ध के दसवें दिन भीष्म जी के अंगों को बहुत दूर से ही बाण चलाकर बींध डाला था। वे चलते रथ से दो मील दूर आगे और पीछे बाण चलाने में सक्षम थे। अर्जुन ने जयद्रथ के घोड़ों को दूर से ही तब मार गिराया था जब वे उनको देख भी नहीं पा रहे थे, तथा जयद्रथ का सिर काटकर निरंतर उसे आकाश में रखा, और वो भी तब जब वे कौरवों से निरंतर युद्ध कर रहे थे। वे बिना सोए बहुत देर तक लड़ सकते थे, अंधेरे में युद्ध कर सकते थे, शब्द भेदी बाण चला सकते थे। उनका निशाना सटीक था। उनके जैसी एकाग्रता, साहस और सीखने की लालसा, ये सब बिंदु ही उन्हें बाकियों से अलग बनाते थे और उन्हें अपने ऊपर पूर्ण विश्वास था। इसके बावजूद उन्हें घमंड नहीं था, परंतु इसका तात्पर्य ये नहीं कि कर्ण कोई छोटे मोटे योद्धा थे। कर्ण और अर्जुन दोनों ही श्रेष्ठ धनुर्धर थे। कर्ण निश्चय ही धनुर्विद्या के ज्ञानी थे, किंतु उनकी सीखने की ललक अर्जुन से प्रतिस्पर्धा तक ही सीमित थी और वहीं अर्जुन जीवन भर सीखते ही रहे। यही नहीं, अर्जुन को धनुर्विद्या की पाँचों विधियों का भी ज्ञान था। वे निश्चित ही श्री कृष्ण के अतिरिक्त महाभारत के सबसे शक्तिशाली योद्धा थे। जय श्री कृष्ण। आज के वीडियो में बस इतना ही। आशा करते हैं कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। कृपया इसे लाइक और शेयर अवश्य करें। किसी भी प्रकार की त्रुटि के लिए आप सबसे क्षमा याचना करते हुए आपसे निवेदन है कि प्रेम पूर्वक परमपिता परमात्मा को मन में धारण करें और बोलें, वैदिक सनातन धर्म की सदा ही जय।